Hi everyone, the topic is the color spaces. So इस वीडियो में हम जानेंगे कि Color Spaces का क्या इंपॉर्टेंस होता है किसी भी computer vision किसी भी computer vision रोल में। सो, अभी देखते हैं कि सबसे पहले कि देखते हैं कि इसमें इंटरव्यू क्वेश्चंस क्या होंगे, इंपॉर्टेंट इंटरव्यू क्वेश्चंस, फिर इंपॉर्टेंट टास्क, किस Color Space से क्या टास्क रिलेटेड रहता है, and after that we will learn the different models. ठीक है, ये बहुत जरूरी चीज है क्योंकि आपको कोई भी अगर टास्क मिलता है तो उसके लिए पर्टिकुलर Color Spaces बने हैं। ठीक है, अभी हम जानते हैं कि Color Space है क्या। सो Color Space को हम क्या कह सकते हैं, एक मैथमेटिकल मॉडल बोल लो या फिर कुछ इक्वेशन का मॉडल बोल लो, एक फंक्शन का मॉडल बोल लो, जो कि ये डिफाइन करता है कि कैसे किसी कलर को हम रिप्रेजेंट करेंगे। आपने देखा था कि RGB जब हम Color Space में यूज करा था, RGB Color Space में हम रेड, ग्रीन और ब्लू तीन वैल्यूज देते थे किसी भी कलर को रिप्रेजेंट करने के लिए। यानी ये एक मैथमेटिकल मॉडल है कि आप तीन वैल्यू दो in a form of row, row और बोल लो टपल बोल लो, टपल एंड रो एक ही बात है। आप तीन वैल्यूज दोगे एक टपल में, तब जाके वो एक कलर बनाएगा। ठीक है, ये एक RGB Color Space हो गया, यानी it is a mathematical model. ठीक है, ऐसे ही हमारे पास डिफरेंट मॉडल्स हैं। ये एक आ जाता है सबसे पहला एक मॉडल जो हमने RGB है। अभी थोड़ा इसमें डेप्थ में पढ़ते हैं कि है क्या। ये एक एडिटिव Color Model है। एडिटिव का मतलब क्या है, तीनों कलर्स जब मिलते हैं तो इनका यूनियन क्या बनाता है, व्हाइट, व्हाइट लाइट बनाता है। ठीक है, और जब एब्सेंस ऑफ एनी कलर होता है तो क्या बनता है, ब्लैक कलर बनता है। मतलब अगर zero comma zero comma zero हम लिखेंगे तो क्या बन जाएगा, ब्लैक बन जाएगा। और two fifty five comma two fifty five comma two fifty five लिखेंगे तो क्या बन जाएगा, व्हाइट बन जाएगा। अब ये बात ध्यान रखना कि RGB के जैसा ही एक Color Space अभी आ रहा है, उसमें क्या चीज होने वाली है। ठीक है, तो अब देखो कि RGB के बारे में हमने पढ़ लिया, अब हम पढ़ते हैं CMYK के बारे में। CMYK क्या है कि जो भी प्रिंटिंग होती है, Printers में क्या होता है कि सियान, मेजेंटा और येलो, ये तीन कलर्स चलते हैं। ठीक है, उसके बाद अब ये के क्या है, अभी मैं आपको ये बताता हूं कि के क्या है। ये इसे बोलते हैं हम की। ठीक है, सो ये क्या है, CMY printing model. Printers में ये जो चलते हैं ना सियान, मेजेंटा, येलो, जिसको नहीं पता है ये बात ध्यान रखना, तीन कलर की इंक्स पड़ती हैं उसमें, सियान, मेजेंटा और येलो, ये प्रिंटिंग मॉडल होता है। ये एक सब्ट्रैक्टिव Color Model है। ठीक है, इसमें डिफरेंस दिखाया गया है RGB और सियान, मेजेंटा, येलो के बीच में। सब्ट्रैक्टिव मॉडल मतलब तीनों जब इंक्स मिलती हैं तो क्या बनाती हैं, ब्लैक बनाती हैं। एंड जब कोई भी व्हाइट जो है इसका नेचुरल कलर रहता है, क्योंकि ये बात तो सही है कि भाई जब प्रिंटिंग में पेपर हम डाल रहे हैं तो वो व्हाइट ही होता है, तो वो नेचुरल कलर हो। अब ये की का क्या रोल है, CMYK की क्या होता है, अब ये बात ध्यान रखना कि प्रिंटिंग कॉस्ट में एक जगह हम तीनों कलर्स मिला रहे हैं तब ब्लैक बना रहे हैं, और एक जगह हमने ब्लैक इंक ही यूज कर ली तो वो चीज ज्यादा किफायती है ना, सस्ती है, तो इसे हम बोलते हैं की। Black ink is used as a subtractive binary. Subtractive binary यानी तीनों की जगह बस ब्लैक इंक डालते हैं जहां पर भी ब्लैक की जरूरत हो। अब ये बात बहुत ही इंपॉर्टेंट है, एक इंटरव्यू क्वेश्चन है कि Halftoning क्या होती है। ठीक है, एक computer vision इंजीनियर अगर आप हो, आपको पता होना चाहिए what is Halftoning. Halftoning एक प्रोसेस होती है जिससे हम एक इमेज को कम इंक लगाकर प्रिंट कर सकते हैं। एचपी में जितने भी computer vision इंजीनियर्स हैं या फिर जो भी हैं, Halftoning पे बहुत रिसर्च करते हैं कि कैसे हम अपने Printers को एफिशिएंट बना सकते हैं, ठीक है। Halftoning मतलब जैसे एक पेपर है, उस पर हमें एक ये साइड में देख रहे हो कि हमें एक शेड ले जाना है, ब्लैक से लेकर बिल्कुल हल्का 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 करके व्हाइट ले जाना है। तो ऐसा तो है नहीं, प्रिंटर को ये नहीं मालूम होता है कि हमें यहां पर हल्का छापना है, यहां पर मतलब डार्क छापना है, ऐसा कुछ भी नहीं होता है। उसे ये पता होता है कि कहां पर घने डॉट्स छापने हैं और कहां पर लाइट डॉट्स छापने हैं। तो वो डॉट्स इतने क्लोज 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 बना देता है कि ह्यूमन परसेप्शन, हम लोग नेकेड आई से लगता है हमें कि हाँ भाई ये कलर हल्का होता हुआ चला गया, इसे बोलते हैं हम Halftoning. ये डिस्क्रीट डॉट्स होते हैं, मतलब अलग अलग डॉट्स होते हैं। देखा ये यही इमेज को हम एनलार्ज करेंगे तो पास वाली इमेज देखो कितने कितने बड़े बड़े डॉट्स हैं, लेकिन ये इतने पास हैं कि हमें लग रहा है कि भाई ये प्रिंटर ने एक ही संग बना दिए हैं। अभी आते हैं HSV color space पे, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट Color space है। अगला हमारा प्रोजेक्ट जो आने वाला है दो तीन वीडियोस बाद, वो HSV color space पे होगा, ठीक है। ये Color space क्या होता है कि जैसे हम लोग परसीव करते हैं किसी भी चीज को ह्यू, सैचुरेशन और वैल्यू के टर्म्स में, इन्हें बोलते हैं HSV, ठीक है। अभी चलो ठीक है, डरो मत यार, अभी पता लग जाएगा HSV है क्या। ये क्या है, ये एक, एक कलर को हम अभी देख रहे हैं ये तीन वैल्यू रिप्रेजेंट करती है, लेकिन ये एक कलर को एक ही वैल्यू से रिप्रेजेंट करता है, that is ह्यू। फिर उसके बाद जो उसका शेड है, जो कलर का शेड है इन टर्म्स ऑफ, जैसा बोलते हैं ना गाढ़ा गाढ़ापन होता चला जाता है, उसे रिप्रेजेंट करता है इन टर्म्स ऑफ सैचुरेशन। और उसकी जो ब्राइटनेस है, जो उसकी निखार है, ब्राइटनेस को वो किस टर्म्स में लिखता है, value, hue saturation value. Colour hue ने बता दिया, सैचुरेशन ने उसका गाढ़ापन बता दिया और वैल्यू ने उसका ब्राइटनेस बता दी, ठीक है। अभी ये देख रहे हो अंडरस्टैंडिंग the HSV, यहां पर लिखा ह्यू is the colour portion. देख रहे हो आप ना, एक कोन बना दिया हमने, ये सिलेंडर भी बना सकते हैं हम, एक सॉलिड कोन सोच लो, उसका एंगल जीरो से 360 तक रोटेट होता है, यानी ये कलर वैल्यूज हैं, ठीक है। उसके बाद उस, उस कोन में अंदर से जब बाहर के लिए हम आते हैं तो अंदर से बाहर के लिए हमारे पास मान लो कि एक सैचुरेशन आ गई कि भाई अंदर हमारे पास सबसे लाइट है, बाहर आते आते हमारे पास गाढ़ा कलर हो जाएगा, कितना अमाउंट ऑफ ग्रे उसमें पड़ा हुआ है। और उसके बाद जो वैल्यू होती है, वैल्यू का मतलब हम नीचे से ऊपर के लिए आ रहे हैं कि कितना ब्राइटनेस हम उसे देते जा रहे हैं, कितनी इंटेंसिटी उस कलर को हम देते जा रहे हैं, ठीक है। ह्यू सैचुरेशन वैल्यू ये होती है कि कलर अलग, उसका गाढ़ापन अलग और ब्राइटनेस अलग, ठीक है। अभी देखते हैं इसका यूजेस क्या है। यूजेस क्या है कि जब भी हमें कोई ऐसा टास्क करना है जिसमें हम लोग जैसे कलर देखते हैं हमें वैसे कलर देखना है, तब हम उसे HSV color space बोलते हैं, ठीक है। ये बहुत सारे उन प्रोजेक्ट्स के लिए, जैसे रूबिक्स क्यूब सॉल्वर हो गया, जैसे कलर ट्रैकिंग हो गई, हैंड जेस्चर डिटेक्शन हो गया, जैसे ऐसे ये साइन लैंग्वेज बनाते हैं ना ऐसे ऐसे करके, हैंड जेस्चर डिटेक्शन हो गया, उसके बाद एयर कैनवस हो गया, तो हम इन्हें HSV color space में करते हैं। अब आ गया कि drawback of RGB color space. बहुत ही इंपॉर्टेंट इंटरव्यू क्वेश्चन है कि RGB color space का ड्रॉबैक क्या है। सिंपली RGB color space में हमने देखा है कि तीनों वैल्यूज RGB के फॉर्म में दी हुई हैं, तो ये कलर का इंफॉर्मेशन और ब्राइटनेस का इंफॉर्मेशन साथ में कभी भी नहीं रख सकता। यानी ऐसा हम नहीं कह सकते, सॉरी ये अलग नहीं कर सकता, ऐसा हम कभी नहीं कह सकते कि हमने इससे कलर अलग कर लें और ब्राइटनेस अलग कर दें। अगर हम एक इमेज एक लो लाइट में दिखा रहे हैं और एक इमेज हम मतलब बहुत अच्छी ब्राइट में दिखा रहे हैं, तो ये दोनों के RGB वैल्यूज डिफरेंट कंटेन करेगा। लेकिन हमें चाहिए कि लो लाइट और ब्राइट लाइट दोनों में सेम कलर डिटेक्ट हो, तो हम किसका यूज करेंगे, लैब Color Space का। लैब में क्या है कि लैब एल ए बी, इसमें एल चैनल लाइट को दर्शाता है और ए और बी चैनल जो है वो कलर्स को दर्शाते हैं, ठीक है। तो एल हमने लाइट अलग कर दी, हटाओ भाई लाइट को। अब हमें पता लग गया कि हमारे पास दोनों उसमें चैनल्स में ए और बी में कलर्स हैं, हम कलर्स इजीली डिटेक्ट कर सकते हैं, समझ रहे हो ना। लो लाइट और अच्छी लाइट में अगर हमें दोनों में सेम कलर डिटेक्ट करना है तो RGB वैल्यूज डिफरेंट होंगी, लेकिन एल ए बी में ए बी वैल्यूज सेम आती हैं, ठीक है, समझ गए। अभी क्यों हम U L A B use करते हैं। इसके बाद आता है YCrCb, YCrCb में भी ऐसी चीजें होती हैं, ठीक है। तो अभी जैसे जैसे आगे आते जाएंगे हम लोग Color Spaces पढ़ते जाएंगे, लेकिन अभी के लिए मैं इतना बताना जरूरी था क्योंकि तुम्हें पता होना चाहिए कि मैं कलर स्पेस जब बोल रहा हूं तो बोल क्या रहा हूं। एक mathematical model for which we are giving the particular integer values और any type values and they are being represented, ठीक है। अभी major uses of color space, जब भी दो इमेजेस के बीच में कलर ट्रांसफर हमें लगाना होता है, सिंपल सी बात है, कलर स्पेस चेंज करना होता है, ठीक है, तब हम ये Color Spaces, हमें इसकी नॉलेज होनी चाहिए। सेकेंडली, स्मार्टफोन कैमरा या फिर इंस्टाग्राम के फिल्टर्स देखते हो, उसमें बहुत से filters L A B color space से इंप्लीमेंट होते हैं, HSV color space से इंप्लीमेंट होते हैं, बहुत मजा आता है यार। बस सैचुरेशन तुम चेंज करो, देखो क्या मजा आता है फोटो को एडिट करने में। ये तो स्मार्टफोन्स के फिल्टर तो बहुत पीछे रह जाएंगे, तुम अपने आप देखना चलाकर, ठीक है। फिर इंटेंसिटी इक्वलाइजेशन, हम चाहते हैं कि एक इमेज में कहीं पर बहुत डार्क है, कहीं पर बहुत लाइट है, हमें उसकी इंटेंसिटी इक्वलाइज करनी है, तो उस, उन एल्गोरिदम्स में ये Color Spaces यूज होते हैं कि हमें सिर्फ इंटेंसिटी का चैनल अलग चाहिए। और उसके बाद बहुत सारे computer vision के सेगमेंटेशन टास्क, सेगमेंटेशन मतलब किसी भी चीज को अलग करना, ठीक है, जैसे रूबिक्स क्यूब सॉल्विंग हो गई। अब हम अगर अंधेरे में रूबिक्स क्यूब सॉल्व कर रहे हैं या फिर हम बहुत लाइट में सॉल्व कर रहे हैं, तो हमें डिफरेंट Color Spaces चाहिए ना, जिससे कि सिर्फ कलर डिटेक्ट करे वो, ये ना, ये ना सोचे कि भाई अंधेरा में है बंदा या फिर बंदा बहुत लाइट में बैठा है। अब आप अगर RGB पे बना दोगे तो आपका RGB तो अंधेरे में फेल हो जाएगा, लेकिन HSV हो गया या फिर YCrCb हो गया, ये फेल नहीं होंगे, ठीक है। तो that was the whole point of Color Spaces. अब अगले वीडियो से हम अपना नमपाई शुरू करेंगे एंड दो वीडियोस में उसे खत्म करेंगे। Alright guys, thank you.